पारवगी जी ने कर जोड़कर हाथ जोड़कर भगवन शिव से अपने पुत्रों के सामने अपने बच्चों के सामने इसकूती कि शंकरवगवन से कहा आपने मेरा नाम गुरुमावकी रख दिया गुरुमान बन गए मैं कुछ दे रहते लिए बेध्यब्र के रूप में आ गई पर शिव जी से सिवचा कि फिर फिर आप मुझे बापिस के से सामने हो गए मुझे करते हैं शिव जी करते हैं कुवारी कन्या तीच का बरत करती है हर्पाली का तीच करती है छोची तीच बड़ी तीच हर्याली आदीची करती है छच बरत करती है कुवारी कन्या नौरात्रे बरत करती है कुवारी कन्या जितने भी बरत धारन करती है सुम्बर मंगल बुल गुल गुलु सुकर सनी जो भी बरत उतने करा है कुवारी कन्या बूल से एक लोटा जल मुझे समर्फित करती है शिव करते हैं वो मेरी पुत्री के समान हो जाती है सुखसंदरी के समान हो उसके लिए वर देखना मेरा काम हो जाता उसकन्या के लिए स्रेश्ट वर देखना मैं बेटियों से इसाद्रूर ताउंगा साधी होने के बाद अपस्लकर जी को जल जड़ाओगी आपके माता पिता जरू देखेंगे पर पर पकपका संकर भनवान भी करेंगे कि ये कहाँ है शिरी शिवाय नमस्तु ब्याम हर हर महादेब आप सभी का वीडियो में स्वागत है दोस्तों कल पंचमी तिती का दिन है और प्रतिक बर्स माकशीश मास की सुकल पक्च की पंचमी तिती को बिवा पंचमी का पर्व मनाया जाता है कहा जाता है कि इस दिन भगवान सीराम और माता सीता का बिवा हुआ था इसलिए बिवा पंचमी को भगवान श्री राम और सीता जी की बर्स गांट की रूप में मनाया जाता है बैसे तो इस दिन का बिसिस महत्व है लेकिन यह दिन साधी बिवा जैसे कारियों के लिए सुब नहीं माना जाता है लेकिन इस दिन आप कुछ उपाय कर सकते हैं जिससे आपकी जीवन की सारी शमस्याएं दूर हो जाएं सारे कश्ट दूर हो जाएं दोस्तों बीडियों में बताये गए उपाय साधी बिवा से सम्दित हैं जैसा कि आपको पता ही होगा साधी बिवा का समय चल रहा है और यदि आपकी भी साधी बिवा की बात चल रही है और बिवा में समस्या आ रही है बार बार किसी कारण से रिस्ता जूनने से पहले ही तूट रहा है और यदि आपको कोई देखने आ रहा है और आप चाहते हैं कि आपका बेबाब पक्का हो जाए तो बताया गया यह हुपाय आप कर सकती है दोस्तों या तो आप यह कारब संबंद पक्का होने से पहले कर ले या फिर जब आपके संबंद की बात चल रही हो तब भी आप यह उपाय कर सकते हैं यह उपाय करने के लिए आप चले जाएं सिब मंदिर और यदि आपके घर में सिबिलिंग हो तो यह कारब घर में भी कर सकते हैं आपको लेना है एक काली मिर्च और एक बेल पत्र और चले जाना है सिबिलिंग के पास सबसे पहले आपको सिब जी को एक लोटा जल समर्पित करना है फिर जो आप काली मिर्च ले गए हैं वा काली मिर्च सिब जी को सिबलिंग पर समर्पित कर दें फिर बेल पत्र को उठाएं और अपनी मनुकामना बोल कर ओम नमस्षिवाय का जाब करते हुए उस बेल पत्र को सिब जी पर समर्पित कर दें लेकिन दोस्तों जब आप बेल पत्री समर्पित करें तब बेल पत्री की डंडी का मुख आपको इस परकार रखना है देखिए आप स्क्रीन पर जब आप बेल पत्री समर्पित करें तो बेल पत्री की डंडी का मुख आपको अपने उल्टी तरफ रखना है मतलब जिस तरह आप खड़े हैं उसके दूसरी तरह आपको डंडी का मुख रखना है बस इतना सा कारे करकर आपको आ जाना है महादेब आप परक्रपा करेंगे और आपकी साधी बिवा की समस्याइं भी दूर हो जाएंगी दोस्तों हम आसा करते हैं आपको यह उपाय समझ आ गया होगा यदि उपाय में कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं ऐसे ही वीडियो देखने मा सुनने के लिए हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें धन्यवाद